हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड कल के दिन की बात करें, इसी चैनल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होने वाला है, उसको गलती से भी मिस मत करना, रिमाइंडर जरूर सेट करके रख लेना। तो चले दोस्तों, फिलहाल तो अभी इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। आप सभी लोगों को पता है क्वार्टर फोर के रिजल्ट लगातार हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं। आज के दिन की बात करें तो एक और बड़े कंपनी के नंबर हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, जिसका नाम है IREDA. IREDA की अगर हम लोग बात करेंगे, आप सभी लोगों को पता है हाल ही में ये कंपनी लिस्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड जब से लिस्ट हुई है तब से लेके अभी तक काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न्स उन्होंने अपने शेयर होल्डर्स को कमा के दिए। डेढ़ सौ परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स देखने को यहाँ पे मिले हैं। हालांकि डेढ़ सौ परसेंट के रिटर्न्स एकदम आसानी से नहीं बने, काफ़ी सारा टेस्टिंग उन्होंने अपने शेयर होल्डर का भी यहाँ पे लिया है। बीच बीच में दस परसेंट बीस परसेंट तक स्टॉक हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला था, एकदम ज़ोरदार, उससे भी ज़्यादा गिरावट हुई थी। अगर आप यहाँ पे भी चेकआउट करोगे पैंतीस पैंतीस परसेंट के आसपास की रफली गिरावटें देखने को मिली थी। ये तो शेयर मार्केट रहता ही है, कमज़ोर इन्वेस्टर को हमेशा मार्केट बाहर निकाल देता है और जो लॉजिकल इन्वेस्टर होते हैं, जो अपनी स्टडी के ऊपर भरोसा रखते हैं, उनको ही लॉन्ग टर्म में अच्छा खासा फायदा दिलाता है। अभी लॉन्ग टर्म करते नहीं कि हर किसी स्टॉक में ब्लाइंडली आप लॉन्ग टर्म बने रहो, ऐसा नहीं। अगर कंपनी खराब परफॉर्मेंस दे रही तो हमें निकलना भी पड़ता है। एनीवेज, उसके रिलेटेड हम लोग कभी और दिन बात करेंगे। अभी बात करेंगे IREDA के नंबर कैसे रहे, क्योंकि नंबर बाजार क्लोज हो जाने के बाद आ चुके हैं, तो आज के दिन जो रिएक्शन देखने को मिला है उसमें नंबर का कोई भी कंपोनेंट नहीं है। सो सोमवार के दिन पता चलेगा कि IREDA के नंबर बाजार को अच्छे लगे या बुरे लगे करके। तो चलिए आ जाते हैं कंपनी के नंबर की ओर। तो ठीक है दोस्तों, कंपनी के नंबर ओपन हो चुके हैं। सबसे पहले सीक्वेंस देखेंगे, मार्च, दिसंबर, मार्च। तो सीक्वेंस बिल्कुल ठीक है, जैसे हम लोग पढ़ते हैं वैसा ही सीक्वेंस है। कुछ कुछ कंपनी के सीक्वेंस हम लोग को अलग देखने को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि कंपनी का टोटल इनकम कितना है। तो टोटल इनकम है one lakh thirty nine thousand. Obviously rupees in lakhs millions हम लोग वो नहीं पढ़ते, डायरेक्टली कंपेरिजन करके देखेंगे तो ईजिली समझ में आ जाता है कितना है, one lakh thirty nine thousand. तीन महीने पहले कितना था, एक लाख पच्चीस हज़ार, और एक साल पहले सेम क्वार्टर में था एक लाख के करीब। सो एक लाख के करीब का जो इनकम था वो हो चुका है लगभग एक लाख उनचालीस हज़ार। वन लाख ट्वेंटी फाइव का जो इनकम था वो इस वक्त हो चुका है वन लाख ऑलमोस्ट फोर्टी के करीब। मतलब हम इन शॉर्ट यहाँ पे कह सकते हैं कि कंपनी का जो इनकम है quarterly as well as yearly काफ़ी अच्छा खासा हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। बट एज यूजुअल आप सभी लोगों को पता है सिर्फ इनकम बढ़कर काम नहीं चलता है भाई, प्रॉफिट भी तो यहाँ पे होना चाहिए। प्रॉफिट तभी होता है जब आपका इनकम एक्सपेंस से ज़्यादा देखने को मिल जाता है। अगर आपका इनकम कम है, एक्सपेंस ज़्यादा है, तो आप घाटे में चले जाओगे। तो कितना खर्चा किया है कंपनी ने इतना कमाने के लिए, 91,000 का खर्चा देखने को मिल रहा है। लास्ट टाइम था 86,700 एंड एक साल पहले था 74,000, ऑलमोस्ट 700 टू 800।
सो ठीक है, आप सभी लोगों को पता है जो कमाई होती है उसमें से खर्चे हटा देंगे, प्रॉफिट मिलेगा या फिर लॉस मिलेगा। IREDA की बात करें तो प्रॉफिटेबल ही कंपनी है, क्या प्रॉफिट ज़्यादा है कि कम है वो देखने वाली बात रहेगी। एंड प्रॉफिट बिना किसी एडजस्टमेंट टैक्स वाला प्रॉफिट को पहले हम लोग स्टडी करेंगे, जो कि हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है रोमन नंबर फाइव में। आप यहाँ पे देख सकते हो प्रॉफिट और loss before the exceptional item and taxes, तो वो कितना प्रॉफिट देखने को यहाँ पे मिल रहा है। चलो आप चाहो तो डायरेक्टली नेक्स्ट एनपीबीटी के ऊपर भी जंप कर सकते हो, because exceptional item कुछ है ही नहीं। सो उस हिसाब से अगर हम लोग देखें तो वो है लगभग forty seven thousand nine hundred and sixty seven, rounded figure पकड़ ले तो ये है कंपनी का टैक्स के पहले का प्रॉफिट, जो कि तीन महीने पहले था thirty eight thousand six one four almost, and एक साल पहले था twenty eight thousand eight hundred and thirty eight. So twenty eight thousand eight hundred and thirty eight कितना हो गया, forty seven thousand nine hundred and sixty seven बिना किसी टैक्स का प्रॉफिट, एंड thirty eight thousand six hundred का प्रॉफिट कितना हो गया, फोर्टी सेवन। तो इतना आराम से पता चल जाता है कि एनपीबीटी कंपनी का ईयरली क्वार्टरली बहुत ही कमाल का हम लोग को ग्रो होते हुए देखने को मिल चुका है। बट इसके बाद आपको बताइए भाई कि आपको टैक्स देना पड़ता है, सरकारी कंपनी सरकार को ही टैक्स देगी, अपने ही घर में पैसा घूमता रहेगा। एनीवेज बट फाइनल प्रॉफिट जो हम लोग को देखने को मिल रहा है एनपीएटी, ये आप लोगों को न्यूज़ चैनल, वेबसाइट के ऊपर, ब्लॉग्स के ऊपर देखने को, पढ़ने को मिल जाएगा। कितना है, thirty three seven thirty seven. I guess बहुत ईजिली विजिबल है, बट फिर भी चलो लिख ही लेते हैं। तीन महीने पहले कितना था, thirty three five five four almost, and एक साल पहले था पच्चीस हज़ार थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी टू। तो ईयरली देखेंगे पच्चीस हज़ार के रेंज का प्रॉफिट थर्टी थ्री थाउजेंड के रेंज तक आ चुका है, ईजिली ग्रोथ नजर आ रही है। पिछले तीन महीने पहले कितना था, thirty three five five four, वो कितना हो गया, thirty three seven three eight. मतलब इन शॉर्ट देखा गया ईयरली अच्छा परफॉर्मेंस है, क्वार्टरली देखा गया तो स्लाइटली जंप नजर यहाँ पे आ रही है। सो डेफिनेटली इस देखिए ऐसा नहीं होता है कि हर वक्त कंपनी के नंबर बढ़ते ही जाएंगे करके, बट खास पॉइंट कौन सा रहता है कि कंपनी ने अपने बिजनेस में ग्रोथ लाने के लिए नए नए दरवाजे ओपन करने होते हैं। अभी IREDA आपको पता ही है, रिन्यूएबल एनर्जी को क्या करते हैं कंपनीज को, जो सरकारी प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको फाइनेंस करता है। तो बीच में उन्होंने कौन सा नया दरवाज़ा ओपन किया था, यस, वो रिटेल को भी पीएम कुसुम योजना के चलते लोन बांटेंगे। सो ये जो दरवाज़ा उन्होंने ओपन किया है ये भविष्य में उनको काफ़ी अच्छा खासा बिजनेस दे सकता है और कमाई यहाँ पे करवा सकता है। इसी पॉइंट के चलते IREDA में हम लोग को शानदार तेजी देखने को यहाँ पे मिली थी। सो इस वक्त की अगर हम लोग नंबर की बात करें एनपीएटी की, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस यहाँ पे अच्छे नंबर देखने को मिल रहे हैं। क्वार्टर ऑन क्वार्टर थोड़ा सा फ्लैटिश अप परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बट अभी आ जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ की और वो रहता है earning per share. So EPS की अगर हम लोग बात करेंगे तो ईपीएस कितना है पर शेयर के हिसाब से, क्योंकि नंबर ऑफ शेयर्स हम लोग को ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं। सो वन पॉइंट टू फाइव यहाँ पे ईपीएस नजर आ रहा है, जो कि तीन महीने पहले था 1.38 और एक साल पहले था one point double one. So overall अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो वैसा ही है, क्वार्टरली परफॉर्मेंस ओके है, ठीक थोड़ा सा ईयरली परफॉर्मेंस हम लोग को अच्छा यहाँ पे देखने को मिल रहा है।
सो ठीक है दोस्तों, जो भी नंबर्स थे वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दिए जा चुके हैं। Then अगर हम लोग कंपनी के बाकी के कमेंट्री की बात करें तो वही चीज़ें हम लोग को रिपीट होते हुए देखने को मिल रही है जो कि पिछले क्वार्टर में हम लोग को देखने को मिली। कौन सी? वही पीएम कुसुम की अगर हम लोग बात करें, पहले कंपनी यहाँ पे बिजनेस टू गवर्नमेंट आप यहाँ पे कह सकते हो बिजनेस होते हुए देखने को मिलता था, बट अभी बी टू सी सेगमेंट में हम लोग को आते हुए देखने को मिले। वही रूफटॉप सोलर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो उसमें कंपनी अच्छा खासा रिटेल मार्केट को कैप्चर करने की कोशिश की है। बोर्ड ने भी इससे रिलेटेड अप्रूवल यहाँ पे दे दिया है। काफ़ी सारे लोन्स कंपनी ने यहाँ पे किए, सैंक्शंस यहाँ पे करके रखे हुए। अगर पिछले फिनेंशियल ईयर 24 की अगर हम लोग बात करें तो, एंड उसी के साथ साथ कंपनी ने ट्रेलर में भी यहाँ पे बताया था कि समवेयर अराउंड हम कह सकते हैं कितने लोन सैंक्शन किए थे, thirty seven thousand three hundred and fifty four crore, and कितने लोन डिसबर्स किए थे, पच्चीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा। सो ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे ग्रोथ की बात करें तो छब्बीस परसेंट की ग्रोथ फिलहाल तो हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल चुका है। एंड ओवरऑल जो लोन बुक है वो लगभग साठ हज़ार करोड़ के करीब हम लोग को जाते हुए देखने को मिल चुकी है। तो ऑब्वियसली कंपनी को ज़्यादा से ज़्यादा लोन देना है, तो हम लोगों ने बीच में देखा भी था फंड रेजिंग भी कंपनी ने किया है। वही फंड रेजिंग करके वो पैसे को आगे क्या करेंगे, लोन के फॉर्म में यहाँ पे देंगे और ज़्यादा ब्याज के रूप में पैसा यहाँ पे कमाएंगे। सो ओवरऑल अगर देखा गया कंपनी का काम तो यहाँ पे अच्छा ही चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। इस कंपनी में अगर कोई भी पैसा लगाना चाह रहा है तो इससे रिलेटेड मैंने कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स बताए थे। सबसे पहला पैरामीटर भाई है तो गवर्नमेंट कंपनी, ये एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए। सेकंड अगर देखा गया जो एक अच्छी बात है जो कि फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस में कंपनी फाइनेंस करते हुए देखने को मिल रहा है, मतलब काम करते हुए देखने को मिल रहा है डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, तो एक अच्छी बात है क्योंकि देखा गया तो रिन्यूएबल एनर्जी सेगमेंट जितना हम लोगों को बढ़ते हुए देखने को मिलेगा उतना ज़्यादा फाइनेंस यहाँ पे करते जाएंगे, उतना ही इनको अच्छा खासा कमाई भी होते हुए देखने को मिलने वाला है। देखिए हर एक चीज़ के एडवांटेज रहते हैं, कुछ डिसएडवांटेज भी रहते हैं, रिस्क भी रहते हैं। रिस्क क्या है कि अभी इनका जो स्पेस हम लोग को देखने को मिल रहा था फाइनेंस से related renewable energy, rooftop solar की भी बात करें तो इसमें अभी हम लोगों को काफ़ी सारे अदर गवर्नमेंट प्लेयर्स भी हम लोग को आते हुए देखने को मिल रहे हैं एंड आने वाले समय में प्राइवेट प्लेयर्स भी हम लोग को देखने को मिलने वाले हैं। सो कंपटीशन और भी ज़्यादा बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। तो ये एक पॉइंट पता होना चाहिए कि कैसे ये मार्केट को कैप्चर करेंगे, ये एक देखने वाली बात ज़रूर यहाँ पे रहने वाली। तो ऐसा रैंडमली जाके किसी भी स्टॉक में पैसा नहीं डालना होता है, चाहे तो क्या वो तो क्या सेकंड स्टैंडर्ड का बच्चा भी डाल देगा, बट लॉजिकली जाना ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हम लोगों को पता यहाँ पे होनी चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप सभी लोगों को पता है भाई इलेक्शन का पीरियड है, तो ये सरकारी कंपनी है, तो जो भी कंपनी मतलब इलेक्शंस के रिजल्ट्स आएंगे, एग्जिट पोल भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिलेंगे, ठीक है। तो उसका इंपैक्ट इस स्टॉक्स के ऊपर जितने भी सरकारी कंपनीज हैं उनके ऊपर डायरेक्टली पड़ते हुए देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आप लोगों को पता होना चाहिए। ऐसा नहीं, बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूँ जो देखिए कमेंट सेक्शन से ही पता चल जाता है, वो क्या करते हैं, शेयर में निवेश करते हैं और बाद में इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करते हैं, स्टडी करना स्टार्ट करते हैं। इस प्रकार की चीज़ें मतलब लिटरली मतलब ले डूबेगी आपको। जो भी शेयर खरीदने से पहले स्टडी करना होता है, ठीक है। सर मैंने इस, इस एक्स वाई जेड कंपनी में पैसा लगाया, ये सौ रुपये का स्टॉक अभी अस्सी के आगे, अभी मैं क्या करूँ, आप समझ रहे हो, दस बीस रुपये से ही डर जाते हैं, बाद में इन्वेस्टिगेशन करना स्टार्ट करते हैं तो उसका कोई फ़ायदा नहीं। जो भी करना है पहले करना है, उसके बाद डिसीजन लेना है। सो ये एक पॉइंट आप लोगों को जरूर पता है यहाँ पे होना चाहिए। सो कंपनी ने तो जस्ट अभी अभी स्टार्ट यहाँ पे किया है, ठीक है। बहुत कुछ चीज़ें होती है दोस्तों शेयर मार्केट से रिलेटेड, मैंने बीच में वीडियो भी बनाया था। आप किसी भी कंपनी में जाओ, अच्छे से स्टडी करो, because हर एक स्टॉक कभी ना कभी आप लोगों को भविष्य में तीस तीस परसेंट, चालीस चालीस परसेंट, पचास पचास परसेंट का करेक्शन दिखाएगा।
सो उस वक्त आपकी स्टडी काम आएगी। आप रैंडमाइजेशन के और हिसाब से चले जाओगे, किसी भी स्टॉक में चलो सौ रुपये का है, डेढ़ सौ रुपये का है, चले जाते हैं, खरीद लेते हैं, कोई फ़ायदा नहीं। जिस दिन और गिरेगा आप डर के मारे चले जाओगे। सो ये पॉइंट आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे नोट करके यहाँ पे रखने चाहिए। तो ओवरऑल अगर देखा गया तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस रहा है वो ठीक ही हम लोग को देखने को मिल रहा है। खास करके जो भी इसके ऊपर दाव लगाया जा रहा है वो फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस के हिसाब से लगाया जा रहा है कि जो रिटेल स्पेस हम लोग को देखने को मिल रहा है वहाँ पे कंपनी में ग्रोथ ज़रूर हम लोग को देखने को मिल सकती है, बट उस प्रकार का परफॉर्मेंस भी होना चाहिए। अगर दूसरा प्लेयर वहाँ पे आके अगर ग्रोथ कैप्चर कर लेता है तो ये कंपनी वही के वही बैठ गई। तो ये अलर्टनेस होना हम लोगों में सबसे एक इंपॉर्टेंट पार्ट यहाँ पे रहता है। तो ये एक चीज़ आप लोगों को ज़रूर पता है यहाँ पे होनी चाहिए। सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे कवर कर लिए। अभी मंडे के दिन देख लेंगे कि कंपनी का रिएक्शन कैसे रहता है। प्लस अगर देखा गया तो कंपनी का जो सर्किट फिल्टर था वो चेंज यहाँ पे हो चुका है। पहले तो पाँच पाँच परसेंट पे ही सर्किट यहाँ पे लगते थे इस कंपनी में, जो कि अभी चेंज होकर ट्वेंटी परसेंट तक हम लोग को बदलते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो मंडे के दिन पता चलेगा कि ओवरऑल बाजार को इनके नंबर कैसे लगे। जो भी अगर देखा गया नंबर ठीक ठाक ही देखने को यहाँ पे मिल चुके हैं। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो चाहो तो आप इसको लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।